हेलो स्टूडेंट, आज का हमारा टॉपिक है infertility होता क्या है और उसको सॉल्व कैसे करा जाता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल infertility क्या है? फॉर एग्जांपल कोई कपल है, वो वन और मोर देन वन ईयर से अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स कर रहे हैं, बट फिर भी उनको बेबी नहीं हो रहा है, तो उसको क्या बोलते हैं? Infertility कहा जाता है। तो infertility है क्या? Unable to produce children in spite of unprotected sexual activity. Unprotected sexual intercourse लंबे टाइम से कर रहे हैं, बट फिर भी अगर चिल्ड्रन नहीं हो रहे तो उसको infertility कहा जाता है। अब infertility के रीजंस क्या-क्या है? जैसे कि फिजिकल प्रॉब्लम है, या तो कॉन्जेनाइटल बर्थ से कोई प्रॉब्लम है, डिजीज है कोई बड़ा, ड्रग्स दवाई लेने की वजह से infertility आई है, इम्यूनोलॉजिकल प्रॉब्लम है, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है, तो उसकी वजह से infertility हो सकती है। अब ये infertility को सोल्व करने के लिए स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर यूनिट होते हैं। ये क्या प्रॉब्लम है वो पता लगाते हैं, फिर उसको ट्रीट करने की कोशिश करते हैं। अगर ट्रीट हो गया तो वो कपल चिल्ड्रन कर सकता है, बट अगर वो ट्रीटेबल नहीं है, उनको जो प्रॉब्लम है वो ट्रीट नहीं हो सकता है, तो फिर स्पेशल टेक्निक्स का यूज करके भी वो बेबी कर सकते हैं। अगर डिजीज पता लगा और वो ट्रीट हो गया, या तो प्रॉब्लम पता लग गई उनकी infertility की, तो उसको सॉल्व करा जा सकता है। अगर वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो सकता है तो फिर स्पेशल टेक्निक का यूज किया जाता है बेबी करने के लिए। और ये जो स्पेशल टेक्निक्स को बोला जाता है ART, assisted reproductive technologies. Okay, next ART है क्या? Assisted reproductive technologies. इसके अंदर आता क्या है? स्पेशल टेक्निक्स जिसकी वजह से infertility की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए, उसको ART कहा जाता है। अब ART के दो टाइप्स है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन और इन वीवो फर्टिलाइजेशन। तो first of all fertilization word का मतलब क्या है? तो एग और स्पर्म का फ्यूजन होता है और उससे जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। तो ये एग और स्पर्म के फ्यूजन की जो प्रोसेस है जाइगोट फॉर्मेशन की, उसको फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। अब इन विट्रो और इन वीवो क्या है? तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन मतलब ये जो प्रोसेस है फर्टिलाइजेशन की, वो बॉडी के बाहर मतलब लैब की कंडीशन के अंदर की जाती है, तो उसको इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कहा जाता है।
और अगर यही की यही प्रोसेस अगर फीमेल बॉडी के अंदर हो रही है तो उसको इन वीवो फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। और इन विट्रो फर्टिलाइजेशन वही test tube baby है। क्यों? क्योंकि लेब के अंदर, टेस्ट ट्यूब के अंदर प्रोसीजर की जाती है, इसलिए उसको test tube baby भी कहा जाता है। और लेब में बिल्कुल ही फीमेल बॉडी में जैसा एनवायरनमेंट है, जैसी कंडीशन है, ऐसी पूरी कंडीशन दी जाती है और बाहर फर्टिलाइजेशन करवाया जाता है। इन वीवो फर्टिलाइजेशन क्या है कि ये फर्टिलाइजेशन अगर फीमेल बॉडी के अंदर हो रहा है तो उसको इन वीवो फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। अब फ्यूजन ऑफ गेमिट का मतलब क्या है? गेमिट माने रिप्रोडक्टिव सेल। तो फीमेल गेमिट क्या है? एग। और मेल गेमिट क्या है? स्पर्म। तो उनका फ्यूजन होना, तो वो प्रोसेस फीमेल बॉडी के अंदर हुई तो वो हो गया इन वीवो फर्टिलाइजेशन। नेक्स्ट, पहले हम समझते हैं कि नॉर्मल प्रोसीजर होती कैसी है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक है। यहाँ पे देखो ये जो है ये ओवरी है। ओवरी में से उस साइड बनेगा, एग बनेगा। अब एग किसके पास पहुंचेगा? फेलोपियन ट्यूब के पास पहुंचेगा। ये क्या है? फेलोपियन ट्यूब है। जैसे ही एग इधर पहुंचा वो आगे बढ़ेगा, आगे बढ़ेगा, एग आगे बढ़ता जाएगा। और यहाँ से अगर सामने से स्पर्म आया तो स्पर्म एग के साथ जुड़ेगा, फ्यूजन होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, जाइगोट बनेगा। तो नॉर्मल प्रोसीजर क्या होती है कि ओवरी से एग रिलीज होता है और वो एक फेलोपियन ट्यूब के पास पहुंचता है, एग आगे बढ़ता है, आगे बढ़ता है और फेलोपियन ट्यूब में ही एग होता है, तब स्पर्म अगर सामने से आता है तो यहाँ पे फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है। तो फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है? फेलोपियन ट्यूब में। कौन से पार्ट में? फेलोपियन ट्यूब के एम्प्यूला नाम के पार्ट में होता है। अब एक बार एग और स्पर्म जुड़ने से जाइगोट बन गया। अब क्या होगा? जाइगोट बन गया, अब ये आगे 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 चलता रहेगा, बट जाइगोट नहीं चल रहा है। जाइगोट जो है वो डिवीजन कर रहा है, डिवीजन कर रहा है, बहुत सारे सेल्स बना रहा है वो, और वो आगे बढ़ते जा रहे हैं। मतलब यहाँ पे एक सेल था, फिर एक से दो सेल बने, दो से चार बने, चार से आठ बने, और वो आगे आगे चलता रहेगा। तो नॉर्मल प्रोसीजर होती क्या है बॉडी में? स्पर्म एग फ्यूजन होता है, जाइगोट बनता है, जाइगोट डिवाइड होता है, माइटोटिक डिवीजन से दो सेल बनते हैं, टू सेल से फोर सेल स्टेज बनता है, फोर सेल से एट सेल स्टेज बनता है। सबको अलग अलग नाम दिया जाता है, इसको मोरुला कहा जाता है। जब और ज़्यादा सेल बन जाते हैं 64 टू 128 सेल का ग्रुप बन जाता है तो उसको ब्लास्टुला कहा जाता है। और जब वो एट सेल से ज़्यादा सेल में कन्वर्ट हो जाए, तब तक वो यहाँ तक पहुँच गया होगा, यूट्रस तक पहुँच गया होगा। इसका मतलब है अगर एट सेल से कम सेल है तब तक वो एम्प्यूला तक होता है और फिर आगे बढ़ते बढ़ते डिवीज़न करता जाता है, करता जाता है और यूट्रस यूट्रस तक पहुँचे तब तक वो कितने सेल बन चुके होते, एट से ज़्यादा सेल्स बन चुके होते हैं। ये नॉर्मल प्रोसीजर है। अब अब आते हैं ये एआरटी में। तो यहाँ पे फर्स्ट प्रोसीजर है Z I F T. Z I F T for zygote intrafallopian transfer. नाम से क्या क्या पता लगा, जाइगोट बन रहा होगा, इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, उसको ट्रांसफर करा जाता होगा फेलोपियन ट्यूब में। इसका मतलब है बॉडी के बाहर एग और स्पर्म का फ्यूजन करवाया जाता होगा, जाइगोट बनाया जाता होगा और जाइगोट को फिर फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर कराया जाता होगा। अब इसको फेलोपियन ट्यूब में ही क्यों ट्रांसफर है? क्योंकि फेलोपियन ट्यूब में ही जाइगोट बनता है नॉर्मल प्रोसीजर में। तो अगर हम जाइगोट बाहर बना रहे हैं तो जाइगोट को फिर अगर बॉडी के अंदर एंटर करवा रहे हैं तो यहाँ पे ही करवाना पड़ेगा ना, फिर वो अपनी प्रोसीजर आगे खुद ब खुद कर लेगा सारी। बट अगर ये स्टेप बॉडी में अच्छे से परफॉर्म नहीं हो रहे हैं तो फिर ये स्टेप बाहर करो लैब के अंदर और फिर उसको एंटर करवा दो अपनी जगह पे जहाँ पे उस वो होना चाहिए था जाइगोट जिस प्रो जहाँ पे बनता है वहां तक उसको रख दो, फिर वो आगे अपना सारा काम कर देगा। तो ZIFT क्या है? Zygote intra fallopian transfer. Lab के अंदर जाइगोट बनाओ, बस जाइगोट बनाया और सेल होंगे तो चलेगा, बट एट से कैसे होने चाहिए, कम। क्यों? क्योंकि हमको फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर करना है। तो जाइगोट या तो अर्ली एम्ब्रियो, एम्ब्रियो वर्ड का मतलब क्या है, ये स्टेजेस जो है वो सारे जो डिवीजन से सारे स्टेजेस आए उनको एम्ब्रियो कहा जाता है। तो जाइगोट या तो एम्ब्रियो को ट्रांसफर करा जाता है फेलोपियन ट्यूब में, तो उसको ZIFT कहा जाता है। पर अगर एट से ज्यादा सेल्स है, मतलब लैब के अंदर हम बना रहे हैं, पूरा सब कुछ प्रोसीजर लैब के अंदर कर रहे हैं, अगर एट से ज्यादा सेल का हमने बना दिया है, लैब के अंदर ही डेवलपमेंट करवा दिया, एट से ज्यादा सेल का डिवीजन हो चुका है, तो फिर उसको कहाँ पे एंटर करवाना पड़ेगा, यूट्रस में। तो फिर फेलोपियन ट्यूब में थोड़ी करवाना है। अगर एट से ज्यादा सेल बन गए तो नॉर्मल प्रोसीजर में वो चल के आ रहा था तो इधर तक पहुंचेगा, तब एट से ज्यादा सेल हो चुके होंगे। तो आईयूटी क्या है, इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफ्यूजन। इसका मतलब है यूटेराइन ट्रांसफर, मतलब यूट्रस के अंदर ट्रांसफर करना है। तो यहाँ पे कितनी प्रोसीजर बाहर करी, स्पर्म और जाइगोट का फ्यूजन बॉडी के बाहर करवाया, जाइगोट बना, स्पर्म और एग का फ्यूजन बॉडी के बाहर करवाया, जाइगोट बनाया, zygote two cell, four cell, eight cell से पास हो गया और एट से ज्यादा सेल आए। एट ब्लास्टोमियर का मतलब है एट सेल से ज्यादा cells, more than eight cell, ऐसा इसका मीनिंग है ब्लास्टोमियर का। मतलब जब टाइटली पैक्ड सेल हो तब वो ब्लास्टोमियर कहा जाता है। तो एट से ज्यादा सेल का ग्रुप बन जाता है। फिर अगर तुम उसको वापस से बॉडी के अंदर, फीमेल बॉडी के अंदर, यूट्रस के अंदर एंटर करवा रहे हो तो उसको इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफ्यूजन कहा जाता है। तो नाम से ही पता लग गया जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, इसका मतलब है बॉडी के बाहर लेब की कंडीशन में जाइगोट बना के उसको फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर करवाना। आगे की प्रोसीजर जो नेचुरली होती है वैसी होगी, बट इतना हम उसको करके दे रहे काम। नेक्स्ट आईयूटी, इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफ्यूजन, मतलब कि यूट्रस के अंदर ट्रांसफर करना। अगर यूट्रस के अंदर ट्रांसफर करना है तो सेल्स कितने होने चाहिए, मोर देन एट हो, तब जाके तुम यूट्रस के तक पहुंचाओ, आगे का नेचुरल प्रोसीजर होगा। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जाइगोट लैब में बनाया, इसके अंदर भी जाइगोट लैब के अंदर ही बना है, तो ये दोनों कौन सी प्रोसीजर हुई, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन हुआ। क्यों? क्योंकि लैब के अंदर बनाया गया है। ओके, नेक्स्ट थर्ड प्रोसीजर है artificial insemination. अब इंसेमिनेशन का मतलब क्या है? इंसेमिनेशन मतलब सीमेन को फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर इंट्रोड्यूस करना, उसको क्या बोला जाता है? इंसेमिनेशन। स्पर्म को फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर इंट्रोड्यूस करना, उस प्रोसीजर को इंसेमिनेशन कहा जाता है। अब आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, तो artificial insemination का मतलब क्या होता है? इंस्ट्रूमेंट का यूज करके स्पर्म को इंट्रोड्यूस करना फीमेल की रिप्रोडक्टिव ट्रैक में। अब वजाइना तक अगर स्पर्म को इंट्रोड्यूस करा जाए तो उसको इंट्रा वजाइनल इंसेमिनेशन कहते हैं। अगर सर्वाइकल, सर्वाइकल तक करा जाए, सर्वाइकल केनाल तक अगर स्पर्म को इंट्रोड्यूस करा जाए फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में, तो उसको इंट्रा सर्वाइकल इंसेमिनेशन कहते हैं। और अगर स्पर्म को यूट्रस तक इंस्ट्रूमेंट का यूज करके आर्टिफिशियली पहुंचाया जाए यूट्रस तक, तो उसको इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन कहा जाता है। ये प्रोसीजर कब करी जाती है? अगर मेल जो है, हस्बैंड जो है, उसके अंदर लो स्पर्म काउंट है, लो स्पर्म काउंट का मतलब है कि नॉर्मली पर एमएल 15 मिलियन जितनी स्पर्म काउंट होनी चाहिए सीमन में पर एमएल। अगर 15 मिलियन से पर एमएल स्पर्म की काउंट कम है तो हो सकता है कि फर्टिलाइजेशन में प्रॉब्लम आए, मतलब एक को फर्टिलाइज ना कर सके। ऐसी सिचुएशन में ये मेथड का यूज़ किया जाता है। अगर मेल है, हस्बैंड है, उसको फिजिकल प्रॉब्लम की वजह से अगर नेचुरली नहीं पॉसिबल है तब आर्टिफिशियल मेथड का यूज़ किया जाता है, या तो स्पाइनल इंजरी वगैरह केस के अंदर ये मेथड यूज़ की जाती है। और अगर मेल स्टेराइल है, मतलब उसके अंदर स्पर्म है वो डिफेक्टिव बन रहा है या तो प्रॉपर बन नहीं रहे या बन ही नहीं रहे, तो इस केस में कोई डोनर से स्पर्म लेके उसको फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर एंटर किया जाता है। ओके, नेक्स्ट है gamete intrafallopian transfer. Gamete, gamete word मतलब रिप्रोडक्टिव सेल। दो टाइप के रिप्रोडक्टिव सेल हैं, male gamete sperm, female gamete egg. उनको फेलोपियन ट्यूब के अंदर ट्रांसफर करना, उस मेथड को क्या कहा जाता है? Gamete intrafallopian transfer. एक ट्यूब आती है जो बहुत फ्लेक्सिबल होती है जिसको कैथेटर बोलते हैं। अब ये ट्यूब का यूज क्या है? कोई लिक्विड, कोई फ्लूइड बॉडी के अंदर डिलीवर करना या तो बॉडी से विड्रॉ करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल करना क्या है, दो जितने उस साइड लेने हैं और सीमेन लेना है एमएल में काउंटिंग करके, उन दोनों को इस ट्यूब के अंदर कलेक्ट करना है, एग को और स्पर्म को। उसके बाद लेप्रोस्कोपी मेथड का यूज करके हमको ये जो हमने कलेक्ट करा है एग और स्पर्म को, उनको फेलोपियन ट्यूब तक इंजेक्ट करने की जो प्रोसीजर है उसको बोलते हैं गेमीट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर। मतलब ऑलरेडी हमने फेलोपियन ट्यूब में एग और स्पर्म को पहुंचा दिया है, अब वहां पे अंदर ही जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। मतलब ये क्या हुआ, इन वीवो फर्टिलाइजेशन हुआ। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे फेलोपियन ट्यूब नॉर्मल होनी इंपॉर्टेंट है। अगर फेलोपियन ट्यूब में ही प्रॉब्लम है तो ये प्रोसीजर सक्सेस जाने के चांसेस कम हो जाएंगे। बट फेलोपियन ट्यूब अच्छी है, अच्छे से वर्क कर रही है, नॉर्मल है, तो फिर स्पर्म और एग को दोनों को ही हमने फेलोपियन ट्यूब में पहुंचा दिया। अब वहां पे वो फ्यूजन करके जाइगोट का फॉर्मेशन करेंगे और नॉर्मल प्रोसीजर होगी और बेबी बेबी का प्रोडक्शन हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। नाम से पता लग रहा है साइटोप्लाज्मिक मतलब एग का साइटोप्लाज्म, स्पर्म इंजेक्शन मतलब एग के साइटोप्लाज्म के अंदर स्पर्म को इंजेक्ट करवाने की प्रोसीजर। इस प्रोसीजर के अंदर करना क्या है, स्पर्म कलेक्ट करना है मेल से, एग कलेक्ट करना है फीमेल से। फिर ये प्रोसीजर जो है वो हाई क्वालिटी माइक्रोस्कोप के अंदर परफॉर्म की जाती है। करना क्या है, एग लेना है, एग को होल्ड करने के लिए होल्डिंग टूल लेना है। अब माइक्रोस्कोप में देख, देखते हुए हमको ये जो नीडल है, इंजेक्टिंग नीडल, उसके अंदर स्पर्म लेना है और उसके बाद ये जो स्पर्म है उसके थ्रू उसको साइटोप्लाज्म, एग के साइटोप्लाज्म के अंदर एंटर करवाना है स्पर्म को। किसके थ्रू? इंजेक्टिंग नीडल के थ्रू। अब ये साइटोप्लाज्म के अंदर एंटर हो जाएगा, मतलब जाइगोट का फॉर्मेशन हो जाएगा। प्रोसीजर क्या थी, स्पर्म कलेक्ट करना है मेल के थ्रू, फिर एग, एग लेना है फीमेल से, फिर अब माइक्रोपाइपेट जो कि एक होल्डिंग टूल का काम करेगा उसको यूज करना है, इंजेक्टिंग नीडल के अंदर स्पर्म को फिल करना है और उसके बाद इसके इंजेक्टिंग नीडल के थ्रू साइटोप्लाज्म के अंदर स्पर्म को एंटर करवाना है। अब ये जो प्रोसीजर है वो लैब में होगी, हाई क्वालिटी ऑफ माइक्रोस्कोप के अंडर करनी पड़ेगी। अब ये प्रोसीजर परफॉर्म कब की जाती है? अगर लो मोटाइल स्पर्म है तब ये प्रोसीजर परफॉर्म की जाती है, स्पर्म काउंट लो है तब ये प्रोसीजर परफॉर्म की जाती है, या तो किसी मेल के अंदर वासेक्टोमी परफॉर्म किया है, अभी रिवर्स वासेक्टोमी करा है और वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहा है उसका, अ, पूरा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, तो फिर ये प्रोसेस करके जाइगोट का फॉर्मेशन करवाया जाता है लैब के अंदर। तो इस प्रोसीजर को क्या कहा जाता है? Intracytoplasmic sperm injection. लास्ट है सेरोगेसी। सेरोगेसी एक लेटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है एक पर्सन की जगह दूसरे पर्सन को अपॉइंट करना। तो इसमें होता क्या है, ये कपल है, फीमेल से एग, अ, कलेक्ट करा है, मेल से स्पर्म कलेक्ट करा है, लेब के अंदर जाइगोट का फॉर्मेशन करा और जो एम्ब्रियो बना है उस एम्ब्रियो को दूसरी वुमेन के अंदर, दूसरी वुमेन के यूट्रस या फेलोपियन ट्यूब में एंटर करवाया जाए तो उसको सेरोगेसी कहा जाता है। मतलब ये जो वुमेन है उसके अंदर एम्ब्रियो एंटर नहीं करवाया है, दूसरी वुमेन के अंदर करवाया है और वो वुमेन एग्री भी होती है इस चीज़ के लिए, वो नाइन मंथ के लिए नरिशमेंट देती है, बर्थ करती है बेबी का, ठीक है, और फिर इनको रिटर्न कर देती है। तो ये जो प्रोसीजर है इसको सेरोगेसी कहा जाता है। तो जेनेटिकली देखने जाए तो ये बेबी इन कपल का ही हुआ क्योंकि जीन्स तो इन दोनों के हैं, बट नरिशमेंट देखने जाए तो ये वुमन ने दी होती है।
ओके, तो इसको जेस्टेशन सेरोगेसी भी कहा जाता है, जेस्टेशनल सेरोगेसी कहा जाता है इस प्रोसेस को। नेक्स्ट है फर्स्ट test tube baby कब हुआ था? 1978 में जुलाई में करा गया था, इंग्लैंड में हुआ था। डॉक्टर रॉबर्ट एडवर्ड की हेल्प से हुआ था। और ये जो फर्स्ट test tube baby हुआ था उसका नाम है लुइस जॉय ब्राउन। इंडिया में फर्स्ट test tube baby जो आ, हुआ था वो एक लड़की हुई थी जिसका नाम है कनुप्रिया अग्रवाल, जिसको दुर्गा भी कहा जाता है। और ये test tube baby किसने परफॉर्म करवाई थी, किस डॉक्टर ने? तो डॉक्टर सुभाष मुखर्जी ने।